जोतिरादित्य सिंधिया ने प्रधान मंत्रिन नरेंद्र मोधी गुरूह मंत्रिया मिच्छा से मुलाकात के बाद मंगलवार को कॉंग्रेस से इस्तिफा दिया था इसके बाद मध्यप्रदेश की कमलनाथ सरकार पर संकर के बादल मनरा रहे है मध्यप्रदेश कॉंग्रेस में बगावत के बाद जोतिरादित्य सिंधिया आज बीजेपी में शामिल हो गए है इस मौके पर बीजेपी के राष्ट्रे अध्यक्षर जेपी नड़ा मौजुद थे सिंधिया को बीजेपी राज्यसभा फेजीगी और यहाँ भी आटकरे लगाई जा रही है कि उन्हें मोधी सरकार में कैबिनेट मंत्री बनाया जाएगा वह कल भोपार पहुचेंगे और तेरा मार्श को राज्यसभा के लिए नामांकन दाखिल करेंगे बीजेपी में शामिल होने वाले पहले सिंधिया ने मंगलवार को नई दिल्ली में पंतप्रदान नरेंद्र मोधी और गुरुह मंत्री अमिच शहा से मुलाकात की थी जिसके बाद उन्होंने कॉंग्रस से इस्तिफा का एलान किया था जोती रादित्त सिंधिया ने कहा था अपने राज़ो और देश के लोगों की सेवा करना मेरा हमेशा से मकसद रहा है इस पार्टी में रहकर अभियक करने में मैं अक्षम में हूँ साथ ही सिंधिया ने कहा यह मेरे लिए आगे बढ़ने का वक्त है मेरा मानना है कि सबसे अच्छा यह है कि अब मैं एक नई शुरुवात के साथ आगे बढ़ू सिंधिया के इस्तिफक के बाद मत्यप्रदेश की कमलनाथ सरकार को बहुमत खोने का खत्रा है दरसल सिंधिया खे में के 22 विधायकों ने भी इस्तिफादे दिया है इन विधायकों में 6 मंत्री भी शामिल है ब्यूरो रिपोर्ट इन बीसे अन्योस नागपूर